हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपनी जो यूट्यूब चैनल है उसका बैनर कैसे बनाएं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। हम चैनल का बैनर बनाने के लिए यूज में लेने वाले हैं पिक्सार्ट ऐप को। आप पिक्सल ऐप से भी बना सकते हैं, हम आपको पिक्सार्ट ऐप से बनाकर बताएंगे। और जो भी हम बैनर बनाने के लिए मटेरियल को यूज में लेने वाले हैं वो सारा मटेरियल हमारे Teligram Group में मिल जाएगा। आपको सिंपल से Teligram Group में जाकर Kamal Photo Editing सर्च कर लेना, आपको ग्रुप मिल जाएगा और वहाँ पर आपको सारे के सारे जो हम यूज में लेने वाले मटेरियल वो वहाँ पर मिल जाएगा। आप उनको डाउनलोड कर लेना और वहाँ पर ही आपको पिक्सार्ट ऐप मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर लेना है। और आपको जो प्ले स्टोर है वहाँ पर ही मिल जाएगा। डाउनलोड करने के बाद में आपको पिक्सार्ट ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आपको नीचे की तरफ प्लस वाला आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करके बैकग्राउंड में जाना है और एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेना है। मैं ब्लैक को कर लेता हूँ। ब्लैक बैकग्राउंड सेलेक्ट करने के बाद में आपको टूल्स में जाना है और यहाँ पर आपको क्रॉप का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सोलह नौ का रेशियो सेलेक्ट करके राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको जो मैं एक इमेज ऐड कर रहा हूँ वो आपको हमारे Teligram Group में मिल जाएगी। ये इमेज आपको हमारे Teligram Group में मिल जाएगी। मैं इस इमेज का बैकग्राउंड जो है वो वाइट कर देता हूँ, ये कर देता हूँ इसका, और इसको पूरे में एडजस्टमेंट कर देता हूँ। ये हमने एडजस्टमेंट कर दिया। अब जो हम बीच की पट्टी लगाएंगे, जो पट्टी में यूज में लेंगे बैकग्राउंड, वो आपको हमारे Teligram Group में मिल जाएगा। मैं उसको ऐड कर लेता हूँ। इसी टाइप के आपको कई सारे कलर में आपको हम हमारे Teligram Group में बैकग्राउंड है वो मिल जाएंगे। आपको जो भी अपने बैनर पर लगाना है उसको डाउनलोड कर देना है। तो हम इसको यहाँ तक और इसको यहाँ तक सेट कर देते हैं और इसको लॉन्ग कर देते हैं। अब जो हमारा जो ब्लैक ब्लैक पट्टी है वही हमारे जो यूट्यूब का बैनर है वहाँ पर दिखाई देगा। जो वाइट वाली पट्टी है वो दिखाई नहीं देगी। तो हम जो ब्लैक पर काम करेंगे वही हमारा यूट्यूब पर जो बैनर है वहाँ पर दिखाई देगा। तो हमें ब्लैक ब्लैक पर ही काम करना है। जैसे मेरे यूट्यूब चैनल का नेम है टेक्निकल मिस्टर राजस्थानी, तो मैं वो नेम यहाँ पर डाल देता हूँ, टेक्निकल मिस्टर राजस्थानी। और इस नाम को मैं छोटा कर देता हूँ, इसको भी छोटा कर देता हूँ।
और इसको ऊपर की तरफ एडजस्टमेंट कर देता हूँ। आपको जो मैंने ये नाम रखा है उस वहाँ तक ही आपको कोई भी अगर आप आइकन ऐड करते हो या कोई नेम ऐड करते हो तो आपको जो मेरा नाम लिखा हुआ है यहाँ तक ही ऐड करना है, क्योंकि जो आगे पीछे है वो वहाँ पर दिखाई नहीं देगा। जो भी आपको आपका चैनल है जो मोबाइल फ़ोन पर ओपन करेगा तो आपको आपका जो चैनल है उसका बैनर यहाँ तक ही दिखाई देगा। तो आपको जो भी काम करना है वो इस जो मेरा नाम लिखा हुआ है वहाँ तक ही करना है। तो मैं इसको शेडो कर देता हूँ थोड़ा सा। अब मैं को एक अच्छी सी अपनी इमेज को यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। जो मेरी इमेज थी वो मैंने यहाँ पर ऐड कर दी। इसको थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ। ये हमने अपनी इमेज भी ऐड कर दी। अब जो हमारे YouTube banner में हम जो हमारे यूट्यूब का नीश है या जो कीवर्ड है वो लगाएंगे, जिसके बारे में हम अपने यूट्यूब चैनल में बता रहे हैं। जैसे मेरा यूट्यूब चैनल टेक्निकल का, तो मैं वेबसाइट बनाना सिखाता हूँ, तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ ब्लॉगर और इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। छोटा करके यहाँ पर इसको एडजस्टमेंट कर देना। इसमें आपको यहाँ तक ही जो मेरा लिखा हुआ है वहाँ तक ही आपको ऐड करना है, आगे तरफ आपको ऐड नहीं करना है क्योंकि वो हमारे YouTube banner पर दिखाई नहीं देगा। तो मैं इसके हाईलाइट में जाता हूँ और यहाँ पर आपको शेप्स में जाना है, ब्लॉक में जाना है और यहाँ पर एक अच्छा सा शेप ऐड कर देना है। हम यहाँ पर ब्लॉगर का नेम यहाँ से चेंज कर सकते हैं, कलर, और जो हमने बॉक्स ऐड किया था इसका भी हम कलर चेंज कर देते हैं। जैसे ये रख देते हैं, ये रख दिया। मैं इसको डुप्लीकेट कर लेता हूँ। डुप्लीकेट करके इसको नीचे की तरफ ऐड कर देता हूँ और इस पर दो बार क्लिक करता हूँ। मैं इस ब्लॉगर को डिलीट करके यहाँ पर लिख देता हूँ वर्डप्रेस। यहाँ पर वर्डप्रेस डाल दिया। मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। अब मैं इसको वापस डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पर इसको ऐड कर देता हूँ। इस पर डबल क्लिक करके मैं यहाँ पर डाल देता हूँ यूट्यूब और इसको डुप्लीकेट करके इसको भी यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। इस पर डबल क्लिक करके यहाँ पर लिख देता हूँ फेसबुक।
अब जो हमारी नीच थी उसके अनुसार हमने अपने अपने जो हमारे यूट्यूब चैनल पर हम बताएंगे, जो हम बताते हैं वो यहाँ पर हमने डाल दिया। आपको अच्छे से एडजस्टमेंट कर लेना है। मैं आपको डेमो के लिए बता रहा हूँ, तो आपको अच्छे से अपनी लाइन टू लाइन यहाँ पर ऐड करना है। मैं आपको डेमो के लिए बता रहा हूँ, इसलिए आपको यहाँ पर इस इसी प्रकार से ऐड करके बता रहा हूँ। अब यहाँ पर आपको जैसे आइकन सेलेक्ट करने हैं, आपको जाना है स्टिकर में और जाना है यहाँ पर लिखना है ब्लॉगर। जो हमारे हमने अभी लिखा था उसके अनुसार हमें आइकन ऐड करने हैं। तो यहाँ पर हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब सब के यहाँ पर आइकन मिल रहे हैं। तो इसको छोटा सा करके आप यहाँ, यहाँ पर ऐड कर सकते हो। अगर यहाँ पर ऐड नहीं करना चाहते हो तो यहाँ पर आप इसको ऐड कर सकते हो। मैं इसको और छोटा कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको इसको एडजस्टमेंट कर देना है। ये हमारा यहाँ पर एडजस्टमेंट हो गया। तो इसी प्रकार आपको अपना एक अट्रैक्टिव सा बैनर बना लेना है। जहाँ तक मैंने लिखा है वहाँ तक ही आपको लिखना है, इससे आगे आपको नहीं लिखना है, खाली जगह छोड़नी है। अगर आप इनमें लिखते हो तो आपके बैनर वहाँ पर जो आपने लिखा है वो दिखाई नहीं देगा, यहाँ तक ही आपको दिखाई देगा। तो आपको यहाँ तक ही अपना जो काम करना है वो यहाँ इस, इसमें ही करना है, आपको बाहर नहीं करना है।